अस्सलाम डियर फ्रेंड्स सुबह हमने we try to conduct the class उसके बाद मैंने रिकॉर्डिंग एक बार की, लेकिन उसमें कुछ अगेन कोई प्रॉब्लम हो गया। सो अभी हम uh, पहले कुछ करंट अफेयर्स देखेंगे, उसके बाद कुछ प्लानिंग का एक टॉपिक देखेंगे। ओके सो पहले तो इकॉनमी के करंट अफेयर्स में एनबीएफसी जो रेगुलेशन है नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉरपोरेशन जो हमने डिस्कस किया हुआ नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉरपोरेशन तो आरबीआई ने उसका रेगुलेटरी फ्रेमवर्क को चेंज किया हुआ है। सो हम देखेंगे हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ़ व्यू से क्या इंपॉर्टेंट है from JKPSC point of view only अगर किसी को यूपीएससी का एग्ज़ाम देना है तो उसको कुछ एडिशनल फैक्ट्स और इसमें ऐड करने पड़ेंगे। जो हम अभी जेकेपीएससी पॉइंट ऑफ़ व्यू ही देख रहे हैं। देखिए non banking financial corporation as you know ये आपके डिमांड डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं करता ये वाले। और इनका मेन जो ये डील नहीं करते not with agriculture और इंडस्ट्रियल एक्टिविटी के साथ ये डील नहीं करते। मैंने आपको बताया हुआ एन के बारे में। अभी इसमें मेन चेंजेस है कि काफ़ी सारा स्ट्रिक्ट रेगुलेटरी फ्रेमवर्क जो है वो क्रिएट किया गया। जैसे हमारा डोमेस्टिकली सिस्टमेटिक इंपॉर्टेंट बैंक्स में कुछ चेक्स एंड बैलेंसेस रखे गए थे, इसमें भी अगेन कुछ चेक्स एंड बैलेंसेस रखे गए। और इसमें अगर एनपीए अब आपको डिक्लेयर करना है एनबीएफसीज में तो आप 180 डेज़ नहीं, आप सिर्फ़ 90 डेज़ में ही करेंगे। 90 डेज़ तक आपको लगा कि कोई सबस्टैंडर्ड एसेट है, नहीं वापस आ रहा, ना उसका इंटरेस्ट ना उसका जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो वापस वापस आ रहा तो you have to declare that as NPA so ये चेंजेस है इसमें। उसके बाद अर्बन कोऑपरेटिव्स अर्बन कोऑपरेटिव्स जैसे कोऑपरेटिव बैंक्स का मैंने आपको बोला था तो इनकी जो रेगुलेशन थी उसमें भी कुछ इश्यूज़ थे। सो अभी पहले क्या होता था? पहले ये होता था कि ये कंट्रोल इसका लूजली कंट्रोल करता था RBI plus registrar of cooperative societies लेकिन अभी आरबीआई ने काफ़ी सारे स्ट्रिक्ट रेगुलेशंस रखे हैं। क्यों? क्योंकि इसमें कहीं कोई काफ़ी ज़्यादा जो अर्बन कोऑपरेटिव्स थे वो बंद होने लगे थे, वो अच्छे से काम नहीं कर रहे थे। सो अभी क्या क्या जो है आरबीआई ने बोला है, पहला issuance of shares and securities subject to RBI approval कि आप शेयर इशू करोगे या सिक्योरिटी इशू करोगे तो पहले आपको जी अप्रूवल लेना पड़ेगा आरबीआई से। Amalgamation of urban cooperatives can be carried out by RBI अगर लगा कि कोई जो है अर्बन कोऑपरेटिव अच्छे से काम नहीं करता तो इसको किसी बैंक के साथ मिलाया जा सकता है एब्जॉर्ब कराया जा सकता है या दो को मिलाया जा सकता है, दो अर्बन कोऑपरेटिव्स को। RBI can supersede board of directors for five years तो आरबीआई को लगा कि कोई जो है कोऑपरेटिव बैंक ये सही से काम नहीं करा तो वो उसके जो बोर्ड ऑफ़ डायरेक्टर्स हैं, उनको सुपरसीड कर सकते हैं, पाँच साल तक उनको सुपरसीड कर सकते हैं। उसके बाद हम जीआई टैग की सुबह भी हमने बात करने की कोशिश की थी। सो जीआई टैग मैंने जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग या जियोग्राफिकल इंडिकेटर टैग तो जियोग्राफिकल इंडिकेटर टैग का मतलब आप समझ लीजिए फॉर एग्जांपल कहीं कोई घटिया क्वालिटी का सैफरन बनाना शुरू करे और फिर इसको प्रमोट करे कि ये जी कश्मीर का सैफरन है। अभी कश्मीर का जो सैफरन है उसकी, उसका एक लिंक है मतलब जो पामपुर वाला एरिया या जो कश्मीर है उसको पहचाना जाता है काफ़ी सारी चीज़ों से। उनमें से एक चीज़ है जो है सैफरन तो ये एक काइंड ऑफ़ ब्रांड है। सो ये अब इस ब्रांड में जैसे कोई फेक ना घुस जाए, कोई नुकसान ना करे, इसलिए जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग ये चीज़ें इंश्योर करता है, ये काइंड ऑफ़ ब्रांडिंग हो जाती है। जैसे हम बोलते हैं बनारसी साड़ी। अब अगर कोई यहाँ पे कोई और जगह पे साड़ी बनाता है, फिर बोलता है कि ये जी बनारसी साड़ी है, वो तो अपना फ़ायदा कर रहा है, लेकिन बनारसी साड़ी का जो सेक्टर है उसका वो नुकसान कर रहा है। सो जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग से किसी स्पेसिफिक जगह पे फिर ये कोई जो प्रोडक्ट होता है उसके साथ एसोसिएट किया जाता है। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद ये जो एरिया है इसको पहचाना जाता है उसी चीज़ से। फिर ये चीज़ जो जैसे कि सैफरन है, सो सैफरन का काइंड ऑफ़ ब्रांडिंग हो जाता है कि ये कश्मीर का सैफरन है। सो होगी ब्रांडिंग। ये जी बनारस की साड़ी है, ये जी फलानी जगह की मिठाई है, ये जी बंगाल का रसगुल्ला है। सो इसमें जो रिलेशन होता है तो ये काइंड ऑफ़ ब्रांड बन जाता है because of geographical indication. So कुछ चीज़ें हैं, कुछ प्रोडक्ट्स हैं जिनको जीआई टैग मिला है। पहला तो तमिलनाडु का अरम्बावूर वुड कार्विंग, हो सकता है क्वेश्चन आ जाए प्री में कि अरम्बावूर वुड कार्विंग किस स्टेट से है। उसके बाद मणिपुर का ब्लैक राइस, जो झारखंड है सोहराई खोर पेंटिंग्स हैं, एक स्पेसिफिक टाइप की पेंटिंग, गूगल कीजिएगा इसको। गोरखपुर का टेराकोटा मटेरियल और कश्मीर का सैफरन, तो इनको अभी मिला है जीआई टैग। उसके बाद फास्ट टैग आपको पता ही है क्या होता है, गाड़ी पे एक टिकट जैसा लग, लग जाता है तो आपको टोल नहीं देना पड़ता, वो ऑटोमेटिकली डिडक्ट हो जाता है। दो चीज़ें आप याद रखेंगे, इसमें टेक्नोलॉजी कौन सी है, radio frequency identification technology R F I D plus FASTag जो होता है इसका एक्सपायरी डेट नहीं होता, प्लीज रिमेंबर इसका एक्सपायरी डेट नहीं होता, ये तभी खत्म हो जाता है जब ये सड़ जाए, मतलब वो जो टिकट होता है जब वो पुराना हो जाए फिर वो कट जाए तब आपको नया लाने जाना, अदरवाइज अगर वो ठीक है तो इसका कोई एक्सपायरी डेट नहीं होता। उसके बाद फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट, ये जी रिलीज कौन करता है, ये आरबीआई रिलीज करता है, बाई एनुअल पब्लिकेशन होता है, तो आप याद रखेंगे क्वेश्चन पूछा जा सकता है फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट कौन इशू करता है, तो आरबीआई रिलीज करता है। सो इसने क्या दिखाया, इसने दिखाया capital to risk weighted assets C R जो है मैंने आपको <coughs> जो है मैंने आपको बोला भी था अपने क्लासेस में, जैसे हमने बेसल नॉर्म्स पढ़े थे तो उसमें हमने इन सारी चीज़ों को डिस्कस किया था। तो ये जो capital to risk weighted assets का रेशियो है वो इम्प्रूव हो रहा है और एनपीएस की पोजीशन भी कुछ हद तक इम्प्रूव हो रही है। उसके बाद हम करते हैं बात इंडिया डिजिटाइजेशन फंड की, इसको लॉन्च किया गया गूगल के द्वारा सो that India की जो इकोनॉमी उसको डिजिटाइज किया गया, जो स्मॉल बिजनेसेस हैं उनको डिजिटल टेक्नोलॉजी दी जाए। उसके बाद हम करते हैं बात वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक 2020 रिपोर्ट। याद रखना है आपको किसने किया रिलीज, ये किया आईएमएफ रिलीज करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट। तो टाइटल इसका है लॉन्ग एंड डिफिकल्ट एसेंट, जो इसका टाइटल था, थीम था।
आप याद रखेंगे। उसके बाद ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स, सो ये वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन जो है, हम ऑर्गेनाइजेशन में देखेंगे वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशंस को देखेंगे हम। एक तो वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, उसके बाद Cornell university and INSEAD business school जो है ये रैंक करते हैं डिफरेंट कंट्रीज को on global innovation index, innovation के हिसाब से कि कौन सी कंट्री ने क्या टेक्नोलॉजी, कितनी अच्छी बेहतर टेक्नोलॉजी जो है उसको अडॉप्ट किया। सो इसमें पहला जो नंबर है वो स्विट्जरलैंड का है और इंडिया आता है फोर्टी एट नंबर पे, आप याद रखेंगे। उसके बाद revised P S L norms, priority sector norms जो हैं, जैसे मैंने आपको बोला था किसी सस्ती सी रेट पे, अ, आप, आपका जो, अ, पी एस एल है आपको I guess याद हो, जैसे मैंने बोला था एग्रीकल्चर सेक्टर को इतना लोन देना पड़ता है, अ, एक टारगेट दिया होता है अराउंड फोर्टी परसेंट आपको इन, इन सेक्टर्स को देना पड़ेगा। So that is P S L norms. अभी उसमें फ्रेश कैटेगरीज को ऐड किया हुआ है। पहला बैंक फाइनेंस फॉर स्टार्टअप्स, एक तो स्टार्टअप आपने शुरू करना है तो उसके लिए loans to farmers for solar plants, uh, off grids, loans for setting up compressed biogas. तो ये वाले जो सेक्टर्स हैं, ये जो कैटेगरीज हैं, ये फ्रेश कैटेगरीज है जिनको पीएसएल में डाला गया है। म्यूनिसिपल बॉन्ड्स मैंने आपको बोला था अहमदाबाद ने फर्स्ट टाइम 1998 में किया था। अभी के लिए वडोदरा, अ, जो महाराष्ट्र है, सॉरी गुजरात है, वहां पे उन्होंने म्यूनिसिपल जो है बॉन्ड्स इशू किए हैं। एफडीआई डिफेंस सेक्टर में इनकी इंक्रीज किया गया है 49 to 74% under automatic route, ये दोनों चीजें हमने डिस्कस की हुई है, and beyond 74% by government approved route. So I guess आपको याद हो गया ऑटोमेटिक रूट और, अ, जो गवर्नमेंट अप्रूव्ड रूट है। उसके बाद bare B R E, bare necessities index, pick सही नहीं है, so it is bare necessities index. ये क्या है? ये है index for all states based on NSO data assessing equity in economic development. उसका मतलब क्या होता है? इक्विटी आप ऐसा समझ लीजिए कि आप इक्वालिटी और इक्विटी दो चीजें होती है। इक्वालिटी मीन्स कि आपने चार लोगों को दिए दस दस हजार सबको, that is equality. Equity means कि आपने चार लोगों को पैसे दिए, उसमें से कोई जो ज्यादा गरीब था उसको आपने बीस हजार दिए, जो बहुत ज्यादा अमीर था उसको आपने कुछ नहीं दिया, जिसके पास थोड़ा पैसा था ठीक ठाक करा था उसको आपने आठ बारह हजार दिए। सो इक्विटी में आप देखते हैं कि जो जितना जिस लेवल पे है उस हिसाब से उसको देते हैं। इक्विटी में इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होता है। सो इसमें क्या किया जाता है, बेयर नेसेसिटीज इंडेक्स में दिया, देखा जाता है कि क्या बेयर नेसेसिटीज जो जिंदा रहने के लिए जो चीज़ें हैं क्या वो लोगों के लिए हैं, और उस बेस पे ये देखा जाता है कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट तो होती है लेकिन ये इकोनॉमिक डेवलपमेंट क्या इंक्लूसिव है, क्या ये हर इंसान तक पहुंचती है। सो इसमें rural and urban and all India level पे ये जो बेयर नेसेसिटीज इंडेक्स है डेटा लिया जाता है और रैंक किया जाता है ऑन बेस ऑफ रूरल को अलग से अर्बन को एंड ऑल इंडिया लेवल पे। Water, sanitation, housing, micro environment and other facilities जो होती है ये इसके कुछ, अ, सेगमेंट्स होते हैं जिनकी बेस पे, जिनकी क्या कंडीशन है, उस हिसाब से फिर रैंकिंग दिया जाता है। उसके बाद केरला, पंजाब एंड हरियाणा जो है ये टॉप पे है और झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा ये बॉटम पे। तो याद रखेंगे आप, केरला, पंजाब जो है ये टॉप पे है। और मित्रा स्कीम, इसका मित्रा का फुल फॉर्म है mega integrate textile region and apparel to double size by 2025। ये स्कीम है सो that जो टेक्सटाइल सेक्टर <clears throat> है वो बढ़ जाए, डबल हो जाए बाय 2025, मतलब चार, चार साल के बाद। इसमें क्या है कि जी इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा क्रिएट करो, जिससे क्या होगा जो टेक्सटाइल सेक्टर है उसकी बहुत ज़्यादा ग्रोथ हो जाए। उसके बाद ग्लोबल एआई मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक्शन अलायंस, ये लॉन्च किया था वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने किया है। इसका मतलब क्या है, to develop inclusive AI technology. Inclusive AI technology मतलब कि अगर आप रोबोट्स को डेवलप करते हो तो ये रोबोटिक टेक्नोलॉजी का इंक्लूसिवली सब कंट्रीज को, सब इंसानों को फायदा मिलना चाहिए। दूसरा प्रिंसिपल एथिकल एआई, ऐसा नहीं कि आपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को रोबोट को इसलिए बनाया कि किसी का कत्ल कर दो, नहीं, एथिकल प्रैक्टिसेस में होनी चाहिए और बेस्ट प्रैक्टिसेस। सो ये जो global artificial intelligence action alliance है, इसको लॉन्च किया है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने, ये आपको याद रखना है। उसके बाद one district one product scheme, देखिए जापान में क्या कॉन्सेप्ट था, वहाँ पे था वन विलेज वन प्रोडक्ट, अभी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट है। ये स्कीम के हर डिस्ट्रिक्ट में कुछ ना कुछ यूनिक होता है, तो उस यूनिकनेस की वजह से क्या होता है, वो डिस्ट्रिक्ट पहचाना जाता है। Ministry of commerce and industry की ये स्कीम है। इसमें क्या किया जाता है कि किसी स्पेसिफिक डिस्ट्रिक्ट में कोई स्पेसिफिक चीज़ मिलती है, फिर उस स्पेसिफिक चीज़ की मार्केटिंग की जाएगी, ये डिस्ट्रिक्ट को पैसा दिया जाएगा, फंड दिया जाएगा, टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कर ली जाएगी, स्किल्स दिए जाएँगे, सो that वो जो चीज़ कोई बनती है, फॉर एग्जांपल कहीं पे किसी डिस्ट्रिक्ट में बर्फी अच्छी बनती है, तो फिर उनको टेक्नोलॉजी दिया जाएगा, उनको पैसा दिया जाएगा, स्कीम्स लाई जाएँगी, वहाँ अपग्रेड किया जाएगा, सो that ये जो ये बर्फी है इसका जो ब्रांड है वो अच्छा सा बन जाए और फिर नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे इस चीज़ की मार्केटिंग हो। जब ऐसा होगा तो इस चीज़ की प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ेगी, सो ये डिस्ट्रिक्ट जो है वो तरक्की करेगा। उसके बाद ई नाम है नेशनल एग्री मार्केट। इसमें क्या होता है, ऑनलाइन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है। आप मान लीजिए कोई फार्मर है, उसके पास राइस है और कोई बायर है। अब फार्मर के पास क्या होता है, वो मंडी में जाता है, वहाँ चार पाँच बायर्स होते हैं, तो उसकी लिमिटेड चॉइस होती थी। लेकिन अभी के लिए क्या है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में बहुत सारे जो लोग हैं वो उसको अवेलेबल करते हैं कि उसमें ये होता है कि ऑनलाइन वो फार्मर है वो तीस चालीस लोगों से मिलता है, सौ लोगों से मिलता है, फिर उसको अच्छा बेस्ट रेट मिलता है। उसके बाद Saksham and seaweed mission, Saksham means Shramik Shakti Manch. So इसमें क्या है, श्रमिक शक्ति मंच का ये एक जॉब पोर्टल है, एक वेबसाइट काइंड ऑफ है। तो ये जो माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज हैं, छोटी छोटी कंपनीज को जो एम्प्लॉय चाहिए होते हैं उनको एक तो वो अपनी जॉब की रिक्वायरमेंट इस पोर्टल पे डाल देते हैं, अपनी इस वेबसाइट पे डाल दें कि हमें जी चार मुलाजिम चाहिए। सो जो एम्प्लॉय होता है वो भी इसी वेबसाइट पे जाएगा। फिर मतलब ये जो वेबसाइट है ये जॉब सीकर्स को और जॉब प्रोवाइडर्स को मिलाता है। उसके बाद सीवीड मिशन क्या है, देखिए सीवीड में क्या होता है, कमर्शियल लेवल पे सीवीड्स को यूज किया जाता है। आप समझ लीजिए सी ग्रास है, अभी कोई फट्टा जो है लकड़ी वो डाली जाती है कोस्टल एरिया में, उसके बाद न्यूट्रिएंट्स डाले जाते हैं, तो जो सी वीड्स हैं वो उगना शुरू हो जाते हैं। अभी हम क्यों चाहते हैं सी वीड्स उग जाएं? सी वीड्स को इसलिए उगाना चाहते हैं क्योंकि उनका एक कमर्शियल वैल्यू होता है, वो एज इन मेडिसिन में यूज़ हो जाती हैं, वो एज फूड यूज़ हो जाता है, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में यूज़ हो जाता है, वो एज कलरिंग एजेंट्स यूज़ किए जाते हैं। सो इससे क्या होगा कि आप समझ लीजिए हमारा जो कोस्टल एरिया है हमारे देश का वो बहुत बड़ा है, तो अगर हम सी फार्मिंग करते हैं और उन उस सी ग्रास की जो हमें काफ़ी हेल्प करता है, तो होगा क्या, होगा ये कि हम तरक्की करेंगे, हमारा जीडीपी बढ़ेगा। उसके बाद हम करते हैं समर्थ स्कीम की बात। तो मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल की स्कीम है, इसमें क्या है, skill upgradation and in handlooms, handicraft, sericulture and jute. देखिए जूट के साथ, सेरिकल्चर के साथ जो लोग काम करते हैं उनका स्किल डेवलप किया जाए। आप मान लीजिए स्किल डेवलप करने का मतलब क्या है कि एक है वो कुक है, अब उसका स्किल कैसे हम डेवलप करेंगे, हम उसको दो महीने ले जाएंगे, उसको किसी इंस्टीट्यूट में ट्रेनिंग देंगे, होटल मैनेजमेंट की ट्रेनिंग, तो हमने उसका स्किल अपग्रेड किया। तो ऐसे ही समर्थ स्कीम के हिसाब से ये स्किल अपग्रेडेशन है कि जो लोग हैंडलूम हैंडीक्राफ्ट सेक्टर में काम करते हैं उनका स्किल थोड़ा सा बढ़ाना, उनको प्रोफेशनल पेडेस्टल पे लेके जाना। सो इससे क्या होगा, जॉब्स बढ़ जाएंगी, स्किल भी बढ़ जाएगा। उसके बाद और एक है, this is line of credit. अभी लाइन ऑफ क्रेडिट में क्या होता है, line of credit doesn't mean loan, line of credit का मतलब नहीं होता है ग्रांट देना। आप समझ लीजिए आपका कोई फ्रेंड है जो आपका अच्छा दोस्त है, वो आपको बोलता है कि आप प्रिपरेशन करो, मैं आपको लाइन ऑफ क्रेडिट दूंगा फिफ्टी थाउजेंड। उसका मतलब ये हुआ कि आप कभी भी जाओ उसके पास, वो आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपये दे देगा और कम इंटरेस्ट पे दे देगा। सो इंडिया ने मॉरिशस को दिया है लाइन ऑफ क्रेडिट, किस लिए, to purchase defence equipment from India. ठीक है, लाइन ऑफ क्रेडिट I guess आपको समझ आ गया हो। इंडिया एनर्जी आउटलुक 2021 जो है ये कौन बनाता है, ये जो ये एक रिपोर्ट होता है, ये किसने दिया, बाय इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने। ये एक्सप्लोर करती है चैलेंजेस इंडिया में क्या है, कैसे आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट कर सकते हैं, कैसे आप एनर्जी बचा सकते हैं। ये ये बोलता है कि आपकी पॉपुलेशन इतनी बड़ी है तो चार साल बाद आपकी एनर्जी की रिक्वायरमेंट इतनी होगी, सो आप ऐसा कर लीजिए, आप आज से ही प्रोजेक्ट बना लीजिए, ये सजेशन देते हैं। ये आपको ये भी बोलता है कि आपकी पॉपुलेशन कल को बहुत ज़्यादा बढ़ेगी, सो आपके लिए वो भी एक अपॉर्चुनिटी है। आप क्या करेंगे, आप उनके स्किल्स डेवलप करेंगे, फिर ऐसे ऐसे एनर्जी सेक्टर में ज़्यादा एनर्जी आप प्रोड्यूस कर सकते हैं। ये सजेस्ट पाथ पे करता है to get out of crisis. अगर एनर्जी क्राइसिस है कहीं पे दुनिया में तो ये उनको बोलेगा कि आपके पास रिसोर्सेज हैं, आप हाइड्रो पावर स्टेशन बनाइए, आप न्यूक्लियर पावर स्टेशन बनाइए। सो ये आ, कैसे निकलना है क्राइसिस से वो भी बताता है। उसके बाद गो इलेक्ट्रिक कैंपेन, ये क्या है? कैंपेन है ब्यूरो ऑफ़ एनर्जी एफिशिएंसी की। Bureau of energy efficiency environment में भी आता है। ये जो स्टार रेटिंग होती है आपकी अप्लायंस में चार स्टार, पाँच स्टार, वो यही जो ब्यूरो ऑफ़ एनर्जी एफिशिएंसी है वो देता है। इसका मकसद क्या है? गो इलेक्ट्रिकल कैंपेन का जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स होते हैं उनकी, उन पे सब्सिडी दे देना, उनको बढ़ाना। देखो इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स अगर कंट्री में बढ़ेंगे उसका मतलब ये हुआ कि आपको ज़्यादा पेट्रोल या बाकी बाकी चीज़ जो है वो नहीं आपको पेट्रोल इंपोर्ट नहीं करना पड़ेगा, आपका डेफिसिट, आप डेफिसिट में नहीं आओगे। अभी देखिए इसमें सबसे बड़ा चैलेंज था इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स में, ये चैलेंज था कि कहीं पे अगर आप जम्मू गए वहाँ पे या जम्मू से आप श्रीनगर आए तो यहाँ पे चार्जिंग का इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था, वो एक बड़ा चैलेंज था। तो अब ये इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट किया जाता है फॉर चार्जिंग एंड ऑल। उसके बाद जी सैप है, मतलब government security acquisition programme. Under अगर आपको याद हो ओ एम ओ के अंडर क्या होता है, buying and security of government securities होता है। और जी सैप में भी क्या होता है, government securities acquisition programme. RBI ने बोला है कि मैं प्री डिटरमाइंड कॉस्ट की एक लाख करोड़ की जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी है उसको मैं बाई बैक करूँगा लोगों से। आप समझ रहे मेरी बात? बाय बैक लोगों से मतलब कि मैं लोगों से वो सिक्योरिटी जो है वो वापस ले लूँगा, वन लाख करोड़। सो पहले जो है, जो ओपन मार्केट ऑपरेशन में मैं ये बोलूँगा कि जो जी सैप है ये ओपन मार्केट ऑपरेशन के जैसा ही है, एक उसके जैसे ही, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट यहाँ पे है कि प्री डिटरमाइंड कॉस्ट में, मतलब पहले ही बोला गया है कि हम जी लेंगे एक लाख करोड़ की जो जो गवर्नमेंट की सिक्योरिटी है वो खरीदेंगे लोगों से। तो पहले जो ओपन मार्केट ऑपरेशंस में ये नहीं बोला जाता कि हम कितना करेंगे एंड ऑल। उसके बाद करेंसी मैनिपुलेशन आपको याद होगा, मैंने बोला था कोई कोई कंट्री होती है वो डिलिबरेटली अपनी करेंसी का वैल्यू कम करती है, डिवैल्यूएशन करती है। अभी यूएसए ने क्या है किया है, उसने इंडिया को मॉनिटरिंग लिस्ट पे डाला है कि इंडिया भी करेंसी का जो है मैनिपुलेशन करता है, मॉनिटरिंग लिस्ट पे सिर्फ डाला, ये डिक्लेयर नहीं किया है, नहीं किया है डिक्लेयर कि इंडिया करेंसी मैनिपुलेशन करता है, बस मॉनिटरिंग लिस्ट पे डाला। उसके बाद ई ट्वेंटी फ्यूल्स, देखिए इसका है E twenty means ethanol twenty percent. हम ये इसका टारगेट है ब्लेंड करना इथेनॉल को किसके साथ, पेट्रोल के साथ, अप टू ट्वेंटी परसेंट। मतलब पेट्रोल आप एक लीटर लेंगे उसमें बीस परसेंट जो है वो इथेनॉल होगा। लेकिन इसके लिए आपको काफ़ी सारी टेक्नोलॉजी जो है वो आपको देखनी पड़ेगी। इससे क्या होगा, फ़ायदा होगा, ग्रीन हाउस इमिशन कम होगा और आपका जो इम्पोर्ट बिल है, जो आपको खर्चा आता है पेट्रोल को इम्पोर्ट करने में, वो कम हो जाएगा। अभी इथेनॉल क्या होता है, अगर आप देखेंगे जो मोलासेस होते हैं, आप समझ लीजिए आपने गन्ने का जूस निकाला, उसके बाद वो जो वहाँ पे रहता है उसका जो कचरा रहता है उसकी अगर फर्मेंटेशन होती है, एक जैसे C two H five O H alcohol group है, तो उसकी फर्मेंटेशन अगर आप करेंगे तो उसमें अल्कोहल प्रोड्यूस हो जाएगा, अल्कोहल का एक टाइप प्रोड्यूस हो जाएगा, उसको एज फ्यूल आप यूज कर सकते हो। एथेनॉल जो है वो एक ग्रीन फ्यूल है। सो ई ट्वेंटी फ्यूल का मकसद वही है कि जो भी फ्यूल्स हैं उनमें तकरीबन बीस परसेंट इथेनॉल का कंपोनेंट हो जाए। ओके, उसके बाद ई एस जी फंड्स है, environment social and governance funds. ये क्या होते हैं, ये फंड्स होते हैं ग्रीन कंपनीज के या एथिकल ऑर्गेनाइजेशन के। आप ऐसा समझिए जैसे म्यूचुअल फंड्स होते हैं, लेकिन ये जो ई एस जी फंड्स होते हैं ये कौन सी कंपनीज के फंड्स होते हैं या कौन सी कंपनीज में जो फंड्स है उनको जो है उनमें इन्वेस्ट किया जाता है। ये ग्रीन फंड, ग्रीन कंपनीज होती हैं जो एनवायरनमेंट को ज़्यादा हार्म नहीं करती। तो फर्स्ट जो ई एस जी फंड है वो एस बी आई ने लॉन्च किया हुआ है। सो, हम आते हैं इसके बाद, देखिए इसमें काफ़ी सारे पॉइंट्स होंगे, लेकिन ये सारे आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, जो जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बताऊंगा। देखिए पहले तो what is planning, ये प्लानिंग का टॉपिक हम डिस्कस करेंगे। सो प्लान में बोलूँगा कि अगर मैं अगले चार साल के लिए प्लान करता हूँ कि मेरे गांव में तरक्की नहीं है, मैं जी यहाँ पे स्कूल बनाऊंगा, मैं जी यहाँ पे पुल बनाऊंगा, सो मैं आगे के लिए प्लानिंग करता हूँ। प्लानिंग का मकसद होता है कि जो आगे आने वाली जनरेशन है उनकी लाइफ आसान हो और हमारी लाइफ जो फ्यूचर में होगी वो भी आसान हो। प्लान कभी पीछे वाले टाइम के लिए नहीं होता, पास्ट के लिए नहीं होता है। Plan is always for the future. So planning जो इंडिया में होती है, जो कंट्री की प्लानिंग होती है, हम उसकी बात करते हैं। पहले हमारे पास होता था प्लानिंग कमीशन, अभी हमारे पास आया है नीति आयोग। पहले हम बनाते थे फाइव ईयर प्लान्स, अभी हम बनाते हैं, हमारा थोड़ा सा डिफरेंट होता है। अभी हम देखेंगे क्या होता है। अगर मैं आपको प्लानिंग के टाइप्स बताऊं, पहला मैं बोलूंगा इंपेरेटिव प्लानिंग। देखिए इसमें क्या होता है, एक वन सेंट्रल अथॉरिटी होता है जो सारा प्लान करता है। आप मान लीजिए सेंटर में कोई ग्रुप है, पांच छह लोग गवर्नमेंट है, वो सारी कंट्री की प्लानिंग करेंगे, वो नहीं सुनेंगे किसी का। अगर कोई स्टेट बोलता है कि मुझे जी मेरे कंट्री मेरे स्टेट में पानी कम है, वो नहीं सुनेंगे इसका, वो बस अपने से प्लान बनाएंगे, उनको लगेगा कि ये करना है तो वो वही करेंगे। उसके बाद इंडिकेटिव प्लानिंग, देखिए ये जो प्लानिंग है इसको इंड्यूसमेंट प्लानिंग भी कहते हैं। इसमें गवर्नमेंट एक्ट करता है एज फैसिलिटेटर और एनकरेज करता है प्राइवेट सेक्टर का रोल इकॉनमी में। देखिए अगर कोई कंट्री है, ये यूजुअली होता है मिक्सड इकोनॉमी में। देखिए अगर कोई कंट्री है तो हम हमें अगर ये लगता है, हमें ये सोचना है कि यार हमें चालीस परसेंट जो है और रोड्स और ऐड करने हैं, तो हम क्या करेंगे, हम इसमें क्या करते हैं, हम इंडिकेटिव प्लानिंग में कि हम प्राइवेट सेक्टर को भी इन्वॉल्व करते हैं कि आप जी ऐसा रोड बनाइए, हम उनको फैसिलिटेट करते हैं, उनके लिए जो राह है उसको आसान करते हैं, उनके परमिशन ईज आउट करते हैं, उनको टैक्स ब्रेक्स दे देते हैं या पीपीपी मोड पे ले जाते हैं। सो इंडिकेटिव प्लानिंग में एनकरेज किया जाता है, गवर्नमेंट सिर्फ एक्ट करता है एज फैसिलिटेटर। उसके बाद प्रोस्पेक्टिव प्लानिंग जो होता है, ये प्लानिंग कमीशन अभी अडॉप्ट करा है प्रोस्पेक्टिव प्लानिंग, ये यूजुअली फिफ्टीन टू ट्वेंटी ईयर्स का होता है, ठीक है जी। लेकिन ये होता किस चीज़ से है, through five year plans and annual plans. उसका मतलब ये हो गया कि हमने पंद्रह साल के लिए मैंने टारगेट रखा कि पंद्रह साल के बाद जो है फुल इलेक्ट्रिफिकेशन होना चाहिए पूरी दुनिया, पूरी कंट्री में। सो अब मैं एक एक साल के छोटे छोटे प्लान बनाऊंगा, एक साल में मैं चालीस विलेज को कवर करूंगा, दूसरे साल में चालीस विलेज को कवर करूंगा, या मैं पाँच पाँच साल का प्लान बनाता हूँ इसमें। उसके बाद फिक्स्ड प्लान होता है, it is fixed for five और सिक्स और सेवन ईयर्स के लिए फिक्स होता है। Physical targets are fixed along with total outlay. अब इसमें फिक्स्ड टारगेट होता है कि सात साल के लिए प्लान है, पूरी जो कंट्री है उसमें सब घरों में टैप वाटर पहुंचाना। आपको लगेगा इसमें 400 करोड़, ये 400 करोड़ है आपका टारगेट और 100 परसेंट कवरेज है आपका दूसरा टारगेट तो इस टारगेट को अचीव कीजिए, वो हम कहते हैं फिक्स्ड प्लान में। उसके बाद डिसेंट्रलाइज प्लान में, देखिए डिसेंट्रलाइज प्लान में ग्रास रूट लेवल से प्लानिंग में ये लिया जाता है सजेशंस ली जाती हैं। Execution of plan from grass root level formulated by centre in accordance with state authorities मतलब आप समझ लीजिए, जो हमने पहले मैंने आपको बोला था, जो इम्पेरेटिव प्लान था, उसमें सेंटर जो स्टेट से कुछ नहीं पूछता था, लेकिन यहाँ स्टेट्स का जो सजेशन है वो लिया जाता है। उन्हें बोला जाता है कि आप क्या, आपको लगता है कैसे हमें करना चाहिए और उसके बाद किया जाता है। उसके बाद रोलिंग प्लान, देखिए रोलिंग मतलब कि जो रोल होता है, रोल होने का मतलब कि चलना, जैसे आप पेन को रोल करेंगे, पेंसिल को अपनी कॉपी पे रोल करते हैं। इसमें क्या होता है, under rolling plan every year three new plans are prepared and acted upon. हर साल तीन प्लान बनते हैं। Plan for the current year which includes annual budget की, इस साल के लिए बजट की, plan for fixed number of years. फिर ये हर साल ये भी बनेगा कि अगले पांच जो साल है उनमें क्या होगा। उसके बाद prospective plan for five, ten और फिफ्टीन ईयर्स। देखिए होता क्या है, इसको रोलिंग प्लान क्यों बोलते हैं, क्योंकि अगर मैं आज 2021 में हूँ, सो मैं रोलिंग प्लान बनाता हूँ अगले तीन साल के लिए। जब 2021 जो है वो खत्म हो जाएगा, उसके बाद मेरे पास दो साल का प्लान बाकी होगा, लेकिन अगेन मैं क्या बनाऊंगा, मैं और तीन साल का प्लान बनाऊंगा। मैं बनाऊंगा 21 में 22, 23, 24 का प्लान। उसके बाद जब मैं 22 में जाऊंगा, फिर मैं बनाऊंगा प्लान तीन साल का, मतलब 22, 23, 24 का। सो एक एक साल बढ़ता जाएगा और वो कंटिन्यू होता जाएगा। That's why हम इसे कहते हैं rolling plan. Thus there is no fixation of dates in respect of commencement and end of end of plan under rolling plan. कोई फिक्सेशन ऑफ डेट्स नहीं होता, जनता गवर्नमेंट ने पहली बार किया था। अब ये होता है कोर प्लान। देखिए कोर प्लान में क्या होता है कि पहले स्टेट से पूछा जाता है कि क्या आपको लगता है कितना आपका एस्टिमेटेड रेवेन्यू है। अगर वो बोलेंगे पाँच कर पाँच करोड़, एक स्टेट बोलता है पाँच करोड़, दूसरा बोलेगा दस करोड़ मेरा एक्सपेक्टेड रेवेन्यू है, जो मेरे पास पैसा आएगा डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज है, टैक्सेस है, बाकी नॉन टैक्स रेवेन्यू। उसके बाद ये बोला जाता है ठीक है आपका पाँच करोड़ है तो आपको मैं देता हूँ चार करोड़ खर्चे के लिए, जो आपका एक्सपेंडिचर है, लो जी ऐश करो। उसके बाद जो दूसरा स्टेट है जिसने बोला था मेरा दस करोड़ है, उसको बोलेंगे आपको आठ करोड़ देंगे। कोई स्टेट बोलता है मुझे एक करोड़ आएगा मेरा रेवेन्यू, उसको बोलते हैं आपको सिर्फ अस्सी लाख देंगे। तो वो होता है कोर प्लान में। अभी नीड फॉर इकोनॉमिक प्लानिंग क्या था इंडिया में at the time of independence, हमने क्यों इकोनॉमिक प्लानिंग की जरूरत पड़ी? देखिए पहले तो पुअर इकोनॉमिक कंडीशंस थे, बहुत ज़्यादा गुर्बत थी उस टाइम पे, इफेक्टिव मोबिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज करना था, इसलिए जो इंडस्ट्रीज थी वो ज़्यादा काम नहीं कर रही थी, मतलब इंडस्ट्रियल सेक्टर जो हमारा था वो बैकवर्ड था। यूएसएसआर ने प्लानिंग शुरू की थी और वो काफ़ी तरक्की पे चल रहे थे, तो इसलिए ज़रूरी था। उसके बाद अगर हम evolution of Indian economic planning देखें, देखिए पहला था 1934 में विश्वेश्वरैया प्लान, इसने एम्फेसाइज किया था shifting from agriculture, emphasize on shifting from agriculture to industrial, industrialisation की इंडस्ट्रियलाइजेशन पे हम शिफ्ट करेंगे। आप रखेंगे बस ये याद कि पहला वाला ये था जो विश्वेश्वरैया प्लान था, उसके बाद ज़्यादा इसमें आप ना जाते हुए हम आ जाएँगे नीति आयोग पे। देखिए नीति आयोग से पहले हमारे पास होता था जिसे हम कहते थे प्लानिंग कमीशन। प्लानिंग कमीशन क्या था? वो एक non constitutional non statutory body थी। ओके, उसका मतलब कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं पे वो मेंशन नहीं है, ठीक है ना, कोई अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं हुई है कि जी हमें प्लानिंग कमीशन बनाना है। अभी नीति का फुल फॉर्म क्या है? National institution for transforming India. Setup कब हुआ? फर्स्ट जनवरी 2015। इसने रिप्लेस किया प्लानिंग कमीशन को। अभी आ, हमें कुछ कुछ चीज़ें इसमें देखनी पड़ेंगी। देखिए non constitutional non statutory body है, याद आपको रखना है, इसी पे एमसीक्यू आते हैं, नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल और नॉन स्टैचुरी बॉडी पे। उसके बाद it's a think tank. Think tank का मतलब क्या होता है कि ये ग्रुप है लोगों का जो मशवरा देते हैं, लेकिन यहाँ पे आप याद रखेंगे it is advisory body, जैसे यहाँ पे it is advisory body with no financial role, इनका कोई भी फाइनेंशियल रोल नहीं है। सो प्लानिंग कमीशन को फाइनेंशियल रोल था काफी हद तक, लेकिन इनका कोई फाइनेंशियल रोल नहीं है और इनकी रिकमेंडेशन बाइंडिंग नहीं है गवर्नमेंट पे। मतलब इन्होंने गवर्नमेंट को बोला कि आपको ऐसा करना चाहिए, लेकिन गवर्नमेंट मजबूर नहीं है। हो सकता है गवर्नमेंट सुने, हो सकता है गवर्नमेंट ना सुने, गवर्नमेंट अपनी मर्जी की मालिक है। उसके बाद unlike planning commission it does not enjoy financial power, जो मैं आपको अभी बोल रहा था। ओके, कंपोजिशन अगर नीति आयोग का देखें तो प्राइम मिनिस्टर जो होता है वो चेयरपर्सन होते हैं, वाइस जो चेयरपर्सन होता है वो नॉमिनेट किया जाता है बाय जो प्राइम मिनिस्टर होता है वो नॉमिनेट करते हैं वाइस चेयरमैन को। ओके, उसके बाद यहाँ पे हम याद रखेंगे, बस ये चीज़ें इस पैराग्राफ में आपको याद रखनी है। उसके बाद गवर्निंग काउंसिल जो होता है, पहले होता है, होता था नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल। अगर आप पुरानी कोई बुक पढ़ेंगे वहां पे था पहले प्लानिंग कमीशन, प्लानिंग कमीशन में था नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल। अभी नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल और गवर्निंग काउंसिल में क्या होता था, गवर्निंग काउंसिल और नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल आप मान लीजिए सेम है। अभी गवर्निंग काउंसिल में क्या होता है, इसमें सारे जो स्टेट्स होते हैं उनके चीफ मिनिस्टर्स होते हैं और लेफ्टिनेंट गवर्नर्स होते हैं। अब ये मिल के आते हैं, फिर ये प्लान डिस्कस विस्कस करते हैं, लेकिन ये हेड हमेशा जो गवर्निंग काउंसिल है इसे हेड किया जाता है थ्रू प्राइम मिनिस्टर। ओके, तो बस आप अब याद रखेंगे। अभी attached offices attached to NITI Aayog कौन कौन से ऑफिसेज होते हैं, development monitoring and evaluation office DMEO जिसे 2018 में एस्टैब्लिश किया गया था। सक्सेसर ऑफ अर्लियर, पहले क्या होता था, programme evaluation office, it monitors schemes, policies and programmes of government of India की कोई स्कीम बनाई गवर्नमेंट ने उसको मॉनिटर किया जाता है through development development monitoring and evaluation office की ये स्कीम सही से चल रही है, इसमें क्या प्रॉब्लम्स है एंड ऑल। उसके बाद national institute national institute of labour economics and research.
ये भी इसका एक अटैच्ड ऑफिस होता है। इसका काम क्या होता है? It includes research and data collection related various aspects of development. Development के काफ़ी सारे जो एस्पेक्ट्स होते हैं उन पे डेटा कलेक्ट करना। ओके, देखिए सेवन पिलर्स ऑफ नीति आयोग हैं। ये प्रो पीपल है, प्रो एक्टिविटी है कि बातों में यकीन नहीं, एक्शन में यकीन, पार्टिसिपेशन मतलब आ, सारे सिटीजन्स की पार्टिसिपेशन, मतलब आप ये समझ लीजिए कि पंचायत में जो लोग काम करते हैं उनसे भी पूछा जाता है कि आपको ये प्लान कैसा लगता है एंड ऑल। उसके बाद एम्पावरिंग वुमेन एम्पावरमेंट, उसके बाद इंक्लूजन, उसके बाद इक्वालिटी और ट्रांसपेरेंसी। अगर हम बात करें ऑब्जेक्टिव्स, पहला ये to foster cooperative federalism. Cooperative federalism मतलब सेंटर तो बोलेगा ही बोलेगा, लेकिन स्टेट्स का भी काफ़ी हद होता है, हक होता है बोलने में, वो होता है। इसने प्रमोट असल में किया है कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को। Okay, formulation of plans at village level, aggregation at higher level. यहाँ पे हम बात करते हैं, हम बोलते हैं कि ये जो नीति आयोग है इसका बॉटम अप अप्रोच होता है। What does that mean? उसका मतलब ये होता है, देखिए पहले प्लानिंग कमीशन टॉप से ही बनाता था, प्लान करता था, वो बोलता था कि ये जी ऐसे होना है। लेकिन बॉटम अप अप्रोच में क्या होता है कि छोटे छोटे गाँव में जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं, पंचायत, वहाँ से प्लान बनता है, वहाँ से बोला जाता है, वो सजेशन आती है, फिर उसको कंसिडर किया जाता है, फिर प्लान बनाया जाता है। Special attention to sections at risk of not benefiting adequately from economic process. ध्यान दिया जाता है गरीब तबकों पे, वो तबके जो इग्नोर किए जाते थे पहले। Economic policy also incorporate national security के इश्यूज भी, अनलाइक प्लानिंग कमीशन उसमें नेशनल सिक्योरिटी का कोई इशू नहीं होता था। आप इसका मतलब ये नहीं कि फुली नेशनल सिक्योरिटी जो है वो जो नीति आयोग देखता है, नहीं, ऐसा नहीं है, बट जो इकोनॉमिक पॉलिसी है उसमें और to also incorporate national security के इंटरेस्ट की जो आप डिसीजन ले रहे हैं क्या वो नेशनल सिक्योरिटी इंटरेस्ट में है या नहीं है। Partnership with national and international think tanks, ये आपको समझ आ गया होगा उसका मतलब। Platform for resolution of inter sectoral and inter departmental issues, कुछ इश्यूज होते हैं तो इनको रिजॉल्व करना। ओके, फंक्शंस आपको पता ही है, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म जो हम अभी बात कर रहे थे एक थिंक टैंक है, वो जो इंटेलेक्चुअल्स होते हैं। उसके बाद ये कुछ सोशल इकोनॉमिक इंडिसेस जो है वो प्रमोट करता है, उनकी बात करता है। हम ये देखें, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। अभी national development agenda replace by five year plan, पहले होता था फाइव ईयर प्लान, अभी उसके बदले है national development agenda. Instead of preparing a five year plan as done by planning commission जो पहले होता था, NITI Aayog has formulated national development agenda. National development agenda of NITI Aayog involves following three. तो नेशनल डेवलपमेंट एजेंडा में तीन आते हैं, एक तो विजन डॉक्यूमेंट, ये प्रोस्पेक्टिव प्लान है लंबी ड्यूरेशन का टू टू 2032 तक। It combines national development goals with international sustainable development goals along with plan relating to internal security and defence. मतलब ये नेशनली प्लान जो हम चाहते हैं कि हम इलेक्ट्रिफिकेशन करें, हम चाहते हैं कि हम घर घर पानी पहुंचाएँ। सो ये उन इश्यूज़ को रिलेट करता है, उन इश्यूज़ को रिलेट करता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो हैं इंटरनल सिक्योरिटी के गोल्स तो उनको ये जो विजन डॉक्यूमेंट है, ये उनको रिलेट करके हमें दिखाता है कि हम यहाँ पे पहुँच सकते हैं, हम ये कर सकते हैं, तीस साल बाद यहाँ पे हम हो सकते हैं। उसके बाद स्ट्रेटेजिक डॉक्यूमेंट की ये हम आ, कैसे करेंगे अचीव उसके बाद एक्शन प्लान डॉक्यूमेंट उसमें the three year short term action plan की एक्शन प्लान की अब ऐसा समझ लीजिए कि हाँ अभी हमें अगर ये वाला बड़ा टारगेट जो है अचीव करना है हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रिफिकेशन तो अगले तीन सालों में हम क्या करना चाहिए, हमें क्या क्या स्टेप्स लेने चाहिए। ओके मेजर एजेंडाज जो थे गोल्स जो थे, अगर हम पहले इसका था कि to reduce fiscal deficit doubling farmers income job creation urban rural जो डेवलपमेंट है दोनों का development electricity for all households LPG connection and all ये आपको देखना पड़ेगा। हाँ अभी ये हम आते हैं यहाँ पे, बहुत इंपॉर्टेंट जो इसमें है अभी आ, हाँ। देखिए की परफॉर्मेंस इंडिसेस जो नीति आयोग जो है वो डिक्लेयर करता है या कि इंडिसेस जो ये रिलीज़ करता है ये आपको याद रखने पड़ेंगे। यहाँ पे आप ज़्यादा नहीं चाहिएगा बस आपको ये इंडिसेस लेकिन ज़रूरी याद रखने हैं फॉर प्री पहला कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट इंडेक्स ये किया जाता है पब्लिश नीति आयोग के द्वारा। दूसरा school of education quality index ये नीति आयोग के द्वारा। उसके बाद इंडिया इनोवेशन इंडेक्स उसके बाद sustainable development goals India index sustainable development goal अलग है, लेकिन sustainable development goals India index ये जो है, ये रिलीज़ किया जाता है बाय प्लानिंग कमीशन ये आप इन इंडेक्सेस को याद रखेंगे। कौन कौन सा? पहले तो sustainable development goals index index India innovation index school education quality index और इससे पहले कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट इंडेक्स ये आप प्री के लिए याद रखेंगे। अच्छा थोड़ा सा डिफरेंसेस को अगर देखा जाए प्लानिंग कमीशन जो पहले होता था और अभी नीति आयोग है planning commission enjoyed powers to allocate funds मैंने बोला था फंड्स का वो रोल का होता था, लेकिन अभी जो नीति आयोग है इसका कोई रोल नहीं है फाइनेंशियल कोई रोल नहीं है, आप याद रखेंगे। It issue dictums to state governments for its implementation पहले होता था स्टेट गवर्नमेंट्स को बोला जाता था आप ऐसे करो, अभी गाइडलाइन दी जाती है, लेकिन स्टेट को पूछा जाता है, पहले उनसे मशवरा किया जाता है। उसमें टॉप डाउन अप्रोच था प्लानिंग कमीशन में, पहले सेंटर से ही प्लान बनता था हर जगह के लिए, लेकिन यहाँ पे है बॉटम अप अप्रोच कि आप पहले उन्हीं से पूछते हैं कि कैसे कैसे करना चाहिए। जो प्लानिंग कमीशन था उसमें सेंट्रलाइज डिसीज़न था, यहाँ पे डिसेंट्रलाइज डिसीज़न है नीति आयोग में। डिसेंट्रलाइज डिसीज़न मतलब कि गाँव गाँव वाली लेवल से, पंचायत लेवल से मशवरा लिया जाता है, फिर फाइनली डिसीज़न जो है वो बनाया जाता है जो डिसीज़न है वो लिया जाता है, प्लान जो है वो तब बनाया जाता है। चलिए I hope आपको ये चीज़ें समझ आ गई हो। कोई for any confusion for any query call कर सकते हैं आप कभी भी। Thank you thank you very much अब हम कल वाली क्लास में फिर से कुछ चीज़ों को देखेंगे और as soon as possible within a day or two हम चीज़ों को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। बट यस इंशाल्लाह एग्ज़ाम से पहले जो करंट अफेयर होगा, मैं साल, डेढ़ साल का जो पूरा करंट अफेयर होगा उसको स्कैन करेंगे, वो आपको एग्ज़ाम से पहले इन फॉर्म ऑफ़ नोट्स या इन फॉर्म ऑफ़ क्लास इंशाल्लाह मिल जाएगा, बस ज़िंदगी रहनी चाहिए। You don't have to worry आपको किसी भी सोर्स कोई भी आपको बुक नहीं देखनी पड़ेगी करंट अफेयर्स को, वो आपको सब का मैं शॉर्ट नोट्स बना के दूँगा और उसके लिए इंशाल्लाह एक लेक्चर भी होगा डिटेल में। Anyways thank you for your cooperation thank you very much इंशाल्लाह will try to cover the syllabus as soon as possible thank you take care.